प्रस्तुत कहानी साहित्य जगत के नामी लेखक श्री रामकृष्ण की किताब फिल्म जगत में अर्धशती का रोमांच से ली गई है। कॉपीराइट को देखते हुए हम इस कहानी को उसी रूप में पेश नहीं करेंगे, लेकिन एक पाठक की नज़र से समझेंगे कि लेखक ने उस धर्मेंद्र की बात लिखी है, जिस धर्मेंद्र को आप नहीं जानते। तो चलिए शुरू करते हैं। शोला और शबनम धर्मेंद्र की पहली सुपरहिट फ़िल्म में से एक थी। इस फ़िल्म में काम करने के लिए धर्मेंद्र को पाँच हज़ार रुपए मिले थे। इन पैसों का इस्तेमाल उन्होंने मुंबई के बांद्रा इलाके की बिल्डिंग हेमकुंड में एक फ्लैट किराए पर खरीदने के लिए किया। उस बिल्डिंग के नज़दीक दूसरी बिल्डिंग आनंद कुंज में लेखक रामकृष्ण रहते थे। वे तो धर्मेंद्र को अपना छोटा भाई मानते थे। आपको बता दूँ कि उस वक्त रामकृष्ण बतौर फ़िल्म पत्रकार बहुत कार्यशील व्यक्तित्व हुआ करते थे। फ़िल्म जगत का हर एक सितारा उन्हें पहचानता था, लेकिन धर्मेंद्र के साथ उनका बहुत गहरा रिश्ता था। वे लिखते हैं, धर्मेंद्र को मैं उस वक्त से पहचानता हूँ जब उसे लोग dharminder Singh इस नाम से पुकारते थे। धर्मेंद्र बनने के इस धरी में मेरा जो योगदान था, उसे धर्मेंद्र ने कभी भुलाया नहीं। अब इन दोनों की मुलाकात क्यों और कैसी हुई, इस पर भी एक नज़र डालते हैं। 1960 के कुछ साल पहले की बात है। उनकी एक किताब कवि संत के प्रकाशन समारोह के लिए लेखक होशियारपुर आए हुए थे। वहाँ के एक सज्जन ने उनकी मुलाकात एक पंजाबी से करवाई। उस सज्जन ने कहा, इनसे मिलिए, ये हैं मास्टर जी। इसके बाद मास्टर जी ने बोलना शुरू किया, मैं भी तो गुजरांवाला का हूँ। स्वामी रामतीर्थ भी वहीं के रहने वाले थे। आपके किताब के माध्यम से उनसे जुड़ी बहुत अच्छी जानकारी मिली। इसके बाद तो बात चलती रही। लेखक को पता चला कि मास्टर जी भी आर्य समाज ही हैं। कुछ समय के बाद मास्टर जी को मालूम हुआ कि लेखक का मुंबई आना जाना लगा रहता है और फिल्म जगत के लोगों से भी अच्छी जान पहचान है। इसलिए मास्टर जी ने उनसे कहा, दरअसल मेरा एक पुत्र है, धर्मिंदर। फ़िल्म विल्म के चक्कर में मुंबई गया हुआ है। वहाँ बहन के अलावा उसका कोई सगा नहीं है। मैं चाहता हूँ कि आप बड़े भाई की तरह उस पर नज़र रखें। बहुत भोला भाला है वो। मुंबई में कहीं भटक ना जाए, बस इस बात की चिंता रहती है। उस समारोह के बाद लेखक मुंबई लौट गए और धर्मेंद्र से मुलाकात की। उन्होंने देखा कि धर्मेंद्र ठीक वैसा ही है, जैसे उनके पिता मास्टर जी ने वर्णन किया था। लेखक आगे लिखते हैं कि धर्मेंद्र अक्सर उनका टेलीफोन इस्तेमाल करते थे। चूँकि वो पढ़ाई लिखाई में उनके इतना तेज नहीं थे, इसलिए फैंस द्वारा भेजे गए खत का जवाब भी उनसे ही लिखवाते थे। लेखक ने बड़े ही समझदारी से meena kumari और धर्मेंद्र के बीच के रिश्ते की भी बात लिखी है। लेखक के अनुसार धर्मेंद्र और meena kumari का प्रेम संबंध हेमकुंड में रहने के दौरान शुरू हुआ था। वहाँ meena kumari का आना जाना लगा रहता था। जब भी मीना उनसे मिलने आती थी तो वो उनके लिए खाना भी लेकर आती थी। पर कुछ दिन बाद मास्टर जी, यानी धर्मेंद्र के पिता ने प्रकाश को मुंबई भेज दिया।
प्रकाश मतलब प्रकाश कौर, जो धर्मेंद्र की धर्म पत्नी थी। प्रकाश के आने के बाद meena kumari का आना जाना तो रुक गया, लेकिन फिर भी धर्मेंद्र लेखक के घर आकर टेलीफोन से मीना से बात करते थे और मीना भी धर्मेंद्र के लिए लेखक के घर खाना भेजती थी। पर मीना को क्या पता था कि धर्मेंद्र के लिए भेजा गया खाना कौन खा रहा है। धर्मेंद्र तो शूटिंग के लिए निकल जाते थे और जब दोपहर के दौरान meena kumari ने खुद के हाथों से सजाया हुआ वो लंबा सा लंच बॉक्स घर आता था तो उसे लेखक और उसके साथीदार मज़े से खा लेते थे। meena kumari प्रतिदिन नए नए प्रकार के व्यंजन भेजती थी। नॉनवेज लेखक के साथीदार खाते थे तो वेज व्यंजन लेखक खाते थे। इस किस्से के अंत में लेखक इस बात का भी ज़िक्र करते हैं कि जब meena kumari के खान पान की मधुरता में प्रकाश कौर की खुशबू आने लगी तो बीता हुआ पल किसी सुंदर सपने जैसा प्रतीत होने लगा था।